अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं राइट अहमद बात कर रहा हूँ। मेरा KHUSH HAAL TV को लाइक करो, subscribe करो, बेल आइकन बेल की घंटी दो। कैसे हो दोस्तों? सभी अच्छे हैं इंशाअल्लाह बिज़निल्लाह मैं भी अच्छा हूँ। अल्लाह से दुआ करता हूँ सब अच्छे रहना को बोल को। आज की ख़ास बात क्या है कर बोले तो एक जवान बच्ची को बड़ी प्यारी बच्ची से निकाह करा हुआ है, वो भी बहुत अच्छा इंसान है, मगर वो परदेसी से आया था, कुवैत गया था। कुवैत से आने के बाद शादी किया। शादी करने के बाद क्या हुआ रखा तो बोले तो पाप उस बेचारी प्रेगनेंसी आको था, एक छः कम से कम चार पाँच महीने होया प्रेगनेंसी थी। प्रेगनेंट होने के बाद फिर गया, एक बच्चा हुआ, फिर आया, फिर अब एक बच्चा हुआ, दो भी बेटे, फिर भी गया। फिर जाने के बाद तीन चार साल आया ही नहीं है। ये इस बेचारी को आपको तीन साल के अंदर या चार साल के अंदर दो बच्चे हो गए, तो सारी की सारी जवानी आपको बच्चे होने के बाद उसके इंतज़ार में रह गए। मगर वो रहता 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 वहाँ पे दूसरी सी भी चक्कर में चला गया, दूसरी के चक्कर में चला गया। इतना वफादारों के वादे देखो, इतना अच्छा आ, मौका देखो, बीवी के साथ इतना सुलूक करके सब कुछ करने के बावजूद आके इतना वफादार, इतना नमाजी आदमी, इतना सीधा साधा आदमी, इतनी सीधी सादगी, खूबसूरती, हर चीज़ में भी वो वाल है, इतना अच्छा इंसान। हाँ, परदेस से जाने के बाद दूसरी की इतनी बुरी औरत के चक्कर में पड़ चुका है कि इसकी बात कैसा बोलूँ, कैसे बताऊँ, इतनी अफसोस की बात है। बेचारी सारी ज़िंदगी कैसा घटाना हम लोग। तीन चार साल हो गए, बेचारा अभी तक नहीं आया। वो इंतज़ार कर कर के ऐसे ही इंतज़ार देख लेखी है। लेकिन ये बच्चों को पाल के सब बच्चे स्कूलों को जाने लग गई, तो इस बेचारा अभी आता ही नहीं। वीडियो कॉल में, फ़ोटो में, फ़ोना में, सेल्फी में ऐसा देख लेता, फोटो देखता, बच्चा के बातें कर लेता, कर लेता, ऐसा ज़िंदगी करा। कब आती को बोले थी आ तो लेकर था, आजकल ज़रा गुस्सा भी करने का है और आने का वक्त बोलता ही नहीं है। उस बेचारी के दिल पर क्या पिकता, उसके सीने पे क्या पिकता, वो बच्चों को लेकर कैसा ज़िंदगी करना, उसकी जवानी लेकर कहाँ जान दे, किधर जान दे। कोई भी परी परी मर्द की नज़र भी पड़ गई, फिर उसे ऊपर इल्ज़ाम लगाना, उसे लड़ना, ससुराल नीचे ऊपर करना। इसलिए सबसे बेहतर है ये फैमिली को वहाँ तो भी बुला लेना कम से कम, नहीं तो तू तो भी यहाँ को आ जाना। लेकिन किसके लिए सजना वो, किसके लिए सजाना वो, किसके लिए पहनना ओढ़ना, किसके लिए, उसे दिल ही कबूलता ही नहीं। कम से कम मर्द खुशी से बातचीत करता था, ऐसा नहीं ऐसा खर्चा पैसे देख भेजता, बच्चा देखता करता था, मैं आते तो हिम्मत की तो भी बात करता था। कम से कम उस बेचारी रात रात गुजारा करती अच्छी नींद से, उसकी नींद छीन लिया, उसकी जवानी छीन लिया, हाँ उसका सब कुछ अरमाना तूने छीन लिया और तेरी जवानी के सारे अरमाना दूसरे औरत को दे दिया। ये कहाँ की इंसाफ रफाकत है, ये कहाँ की इंसाफ बता। अब वैसे वैसे हालत मुझसे क्यों शादी कर लेगा ना? दुनिया की इज्जत के लिए, तुम्हारे घर की इज्जत के लिए, तुम्हारे घर में गुलामगिरी कर को दो बच्चा की माँ हुई तो सब कुछ कर लेती, गुलाम की कर लेती खदामा बन को ये नहीं हाँ रह गई। तू आगो किसी के किसी के लहंगे के पीछे पकड़ ले को फिर के दिए, इसकी ज़िंदगी की हालत कौन सुस्ती रफाकत है? कौन देखना बता। ऐसे कितने लोग ही परदेसी में, अल्लाह रहम करे। अगर से गए ही तो तुम्हारी फैमिली को बुला लो, नहीं बुलाने की ताकत है तो अपनी इज़्ज़त को बचाओ, अपनी इज़्ज़त को बचाओ, बरस के एक बार आओ, नहीं दो साल के बार के दिन के रुमाल को रोको जाओ। क्या है कि मसला हल करो। हमेशा परदेश में इसका यहाँ मसला हल होने के बाद यहाँ को कुछ ना कुछ करो, अपनी बीवी बच्चों के साथ को ज़िंदगी करो। यूँ भी नहीं इसका इसका निकाह के आवाज़ से करना, बच्चे के आवाज़ से पैदा कर लेना। तुम्हारा उतनी अरमान है तो उनको अरमान है नहीं क्या? हाँ, गर्म पानी की तरह तुम्हारी जवानी है तो उबलते से पानी की तरह उनकी जवानी है तो उन्होंने कैसा बर्दाश्त कर ले को रहना। अगर से एक नज़र भी देख किसी तो बात कर डाली, अगर से क्या तो भी हुआ शैतान बहका डालिया भी, तकसीर किसकी, इसका ज़िम्मा कौन कौन लेना ज़िम्मा? जवान औरत हो, ज़रा सोचो समझो पहचानो, पहचान को काम लियो। बोले तो बहुत कुछ माने निकलती, नहीं बोले तो कुछ भी नहीं। अल्लाह के वास्ते किसी की बीवी को भी कहीं भी ना माँ के घर में ही या सास के घर में कहीं भी है, उसका हक अदा करो, उसे नज़दीक काटो, उसकी इंसाफ करो, उसके हालात देखो। आजकल औरतों को हमारी बीमारियाँ पैदा होती हैं, मर्दें दूर हो जाओ को, अगर से मर्दें नज़दीक है तो वो बीमारियाँ नहीं होती, कमाते से कमाया भी वो बीमारियाँ चल जाती हैं। वैसे हालत में कहीं रहना परदेसी रियो, मसला हल करो, जियो, अच्छा करो। इधर भी खुशी देखो उधर भी खुशी, चारों तरफ से खुशियाँ लपटा लेकर आते हो के हक अदा करते हो को काम लियो। दिल में इसका सारी ज़िंदगी वहाँ घटा को किसकी कहते उसके हवाले हो जाते हैं, चल जाते तो नाम भी बुरा, रुसवाई भी बुरा भी, पैसा भी ख़त्म, जवानी भी ख़त्म, लास्ट भी है बीमारियाँ सब लगा लगा को लास्ट में अच्छी बीवी के नाक पड़े तो ये नहीं तुम्हारे चितना धोना क्या सीटो सीट धो लेती रहना है नहीं तुम्हारे तुम्हें हकते मुत्ते पड़को है तो खाटाम को नीचे ऊपर पड़को है तो अस्पताल अंगला में ले ले फिरती रहना। ये कहाँ की इंसाफ मियाँ है है सब बात मेरी कच्ची ज़ुबान में मुँह पर बोलता हूँ, चाहे गुस्सा कर लो बुरा कर लो, अच्छा कर लो बुरा कर लो। <clears throat> वैसा अल्लाह के वास्ते कभी भी हंदले किसी को भी हंदले किसकी भी बाइक बच्चे शादियाँ कर ली तो उसका हक अदा करो। उन्हें तड़पती बुरी शक्ल डाले को घर में बैठ को है तो तुम्हें कहाँ के एंजॉय करते हंसते खेलते कुलकुला को बात करते हैं तो उसका दिल का हाल देखो, उसके दिल पर क्या पिकता है ये देखो। अगर से बहू आपको मर्द से ज़रा अच्छा गहरा को बात कर ली कहीं क्या कि कभी फोना में हाँ कामा छोड़ डाल को जाको बैठती सर, रात दिन तेरा बेटा आपको दूसरी औरत से एंजॉय करता है तो इसकी जवानी अंदर घुल को जाती है तो इसकी जवानी अंदर कैसा रहता, कैसा रहता इसके दिल पर, इसके दिल पर क्या पिकता कभी सोची। बुढ़ा सामने दिखता है तो बुढ़ी को क्या समझ में आता नहीं है, जवानी की में है खुद मालूम है या नहीं। बुढ़ा भी कब तो परदेसी चले बुढ़ी के अकेली छोड़े तो मालूम रहा आता, थोड़े ऐसे भी थोड़े वैसे भी ही, समझ में बात तो इसके वास्ते उसके दिल पर क्या पिकता, उन्हें पल पल एक एक सेकंड एक एक वक्त एक एक लिहाजा भी कैसा घटा दी रहती है अपनी जवानी को सर पे रख लेके। ये सोचना पड़ेगा खुद की ज़रूरत पूरी कर लेने का। यादों के बहारों में यादों के बहारों में सावन के झूलों में, यादों के बहारों में सावन के झूलों में तुम्हें याद आते हैं। यादों के बहारों में सावन के झूलों में तुम्हें याद आते ही। जहाँ जहाँ मैंने मौसम को पकड़ के गया, जहाँ जहाँ मैंने मौसम को पकड़ के गया, वहाँ वहाँ तुम्हें याद आते ही। मगर तुम परदेसी रह जाते ही, मगर हम यहाँ तड़प तड़प के आपकी यादों में रह जाते ही। क्या करें, शौक़ तो बहुत है तुम्हें साथ में लेके चलने की, शौक़ तो बहुत है तुम्हें साथ में लेके चलने की, मगर रास्ता भीगा पड़ा हुआ है इंतज़ार का, मगर तुम आते ही नहीं। जब जिसकी इंतज़ार में हमने चूरे चूर होके दिन को बीते पल पल हमने घटा दिए ही, मगर तुम्हें एक कॉल फ़ोन तो भी करती करके इंतज़ार करे तो वो फ़ोन की आवाज़ के लिए बरसे घटा दिए, मगर तुम आते ही नहीं। जवानी तो बर्फ़ के तरह घुला देते ही, जवानी तो बर्फ़ के तरह घुला देते ही, मगर तुम्हारी जवानी हवाओं में उड़ा देते ही क्या। जवानी हमें बर्फ़ की तरह घुला देते ही, तुम्हारी जवानी क्या हवाओं में उड़ा देते ही क्या। तुम्हारे इंतज़ार में वफाई के रास्ता, तुम्हारे इंतज़ार में वफाई के रास्ते में हमने शम्मा जलगा के और फिर भी इंतज़ार करते ही, मगर तुम्हें वहाँ से हमको चाकू मार के किसी और की ज़िंदगी में चल गए ही। परदेसी की ज़िंदगी वफ़ादारी की एक मोहब्बत की धड़कन के आवाज़ की वफ़ादारों का वादा करके जाते ही, मगर जब फ़्लाइट में चढ़ देते ही वादों को चकनाचूर करके दरिया में फेंक देते ही, मगर तुम्हारे मीठे मीठे बातों से हमने सारी ज़िंदगी घटा दिए ही, मगर वफ़ाई के रास्ते हमारे अल्लाह ने बहुत बरकत देगा, मगर ये सज़ा तुम्हें भुगतना पड़ेगा कि एक दिन वो भी आ जाएगा जिस दिन तुम्हें मेरे सामने रह आते। काश किसकी काश किसकी जवानी किसके पास रहती है पता नहीं। काश कोई मरता है कोई ज़िंदा रहता है ये भी पता नहीं। जब हम धोखा आपको देना चाहते हैं तो एक सेकंड का वक्त भी लगता नहीं, मगर तुम्हें इतना बेवफा निकल गए ही, मगर बेवफाई के लिए एक वफाई का चादर बिछा के अपने दामन को छुपा के इज़्ज़त के पर्दों के ऊपर फूलों की खुशबू की तरह उठा के तुम्हारा इंतज़ार करते हैं। क्या तुम्हें ये भी नहीं पता है? तुम्हें ये भी नहीं पता है? शायद ज़माना अलग है, मगर ज़माने को पकड़ के लोग बड़े बेवफा ही। मेरी ढेलिज पर मैंने हर दिन ये नज़र उधर रखती हूँ, मेरी ढेलिज पर मैं उधर नज़र हर दिन रखती हूँ, ताकि वो आ जाएगा आज नहीं तो कल। मगर आजकल के बातें तो बड़े मीठे हो जाते ही, लेकिन धोखा तो वही होता है जो पीछे वफादार बातें करता है। <laughs> सामने मीठे बातें पीछे वफादार बातें, किसी की ज़िंदगी में जाते हैं तो होटलों में यादें यादों के रातें रातें गुजर जाते हैं।
पैसा तो कमा देते ही, जवानी को भिगा देते ही, अपनी जवानी को ऐश आराम में लगाते ही, दूसरों की जवानी को इंतज़ार में लगा देते ही। वक्त तो घट गया है, बुढ़ापा आ गया है, बच्चे तो बड़े हो गए ही, अरमाना तो मिट्टी में मिल के चले गए ही, मगर उस नेकी के, उस वक्त के, उस नमाज के, उस वक्त के, उस यादों के, उस इबादत के दिना याद करते ही तो वो चेहरा, वो शक्ल, वो इंसान कहाँ चला गया है। मगर आंखों में आंसू ना बोले ना पूछे आ जाते हैं। ऐसी ज़िंदगी हमारे साथ हो जाती है। किसी इंसान के साथ निकाह होता है, किसी इंसान के साथ जब ज़िंदगी बनती है, जब एक बच्चे की माँ दो बच्चे की माँ हो जाती है तो घर में उसको छोड़ के परदेस जाती हैं अपनी पेट की रोज़ी के लिए, है क्या नहीं? जब अपनी पेट की रोज़ी के लिए जब जाते ही तो पेट की रोज़ी के लिए ही देखना पड़ेगा इबादत कर को, मगर पेट की रोज़ी जाके अपनी जवानी को किसी के हवाले, पैसा थोड़ा बहुत हमारे हवाले, सारी ज़िंदगी का इंतज़ार की सज़ा हमारे हवाले। ये कौन सी इंसाफ है? ये कहाँ की इंसाफ है? शुगर के बीमारियाँ, बीपी के बीमारियाँ, थायराइड के बीमारियाँ, लास्ट में डालने को और पैसा दिए सो भी पैसा उनसे डबल पैसा उठा कर रखो, हमें उनको खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि ये सज़ा तो भुगतना पड़ता है ना। इसलिए अक्सर औरतें आपको बेवा ऐसा ही ज़िंदगी घटाती हैं। क्यों रहेगा तो जब मर्दें बेवफा कर को औरतों को नाहक मुंह में मट्ठी मार देते हैं तो अल्लाह उनको जल्दी से जल्दी छीन लेता है। बीवी को छोड़ को पराई बीवी से रिश्ता रखने वाला उसकी हयात छोटी, जब वो चले जाता है तो फिर ये औरत माँ साहब चाहे दूसरे से निकाह करती है या नहीं करी तो अकेली तन्हा ज़िंदगी करना पड़ेगा बच्चों को देख के। ऐसी ज़िंदगी अक्सर परदेसी के साथ होती है। ये सब लोग नहीं है ऐसा, थोड़े बहुत ऐसे ही, थोड़े बहुत वैसे ही। क्या करे? <laughs> ऐश आराम की ज़िंदगी, ऐश आराम की ज़िंदगी, जवानी जवानी जवानी, पैसा पैसा पैसा, सारा का सारा मसला चले जाके लास्ट के खबर का एक बतासा बनता है। Okay, thank you, thank you so much.